आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी पके हुए केले की एक बहुत ही बढ़िया सा रेसिपी। मैं उम्मीद करता हूँ आज का रेसिपी आपको अच्छा लगेगा। तो चलते हैं, शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने सात केले लिया है। ये केले हमारा गार्डन में ही था तो इसलिए ये बहुत ही छोटा छोटा है। छोटा छोटा है लेकिन बहुत ही मीठा है भाई। ये केले बहुत ही मीठा लगती है। तो ये केले से मैंने सात केले लिया है। पहले केले का छिलका को उतार लूँगी। ये केले को हमारा यहाँ पर चीनी पटिया केले बोलते हैं। तो केले का छिलका तो उतार लिया। अभी यहाँ पर गैस में मैंने लिया है कढ़ाई और लो टू मीडियम फ्लेम पर हम पहले ये एक कप आटा को ना भुनेंगे। आटा को एकदम लो टू मीडियम फ्लेम पर ही भुनेंगे। धीरे धीरे क्या होगा ना, इसका कलर चेंज हो जाएगा, थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर हो जाएगा। जब ये कलर चेंज हो जाएगा थोड़ा सा खुशबू भी आएगा। दो मिनट हो चुकी है। दो मिनट का बाद देखिए थोड़ा सा कलर चेंज हो गया है ना। इस तरह से हम इसे चार से पाँच मिनट भुनेंगे तो ये बहुत ही बढ़िया सा सुनहरा हो जाएगा और खुशबू भी बहुत ही बढ़िया आएगा। अभी देखिए हमारा जो आटा है ना बहुत ही बढ़िया से भून चुकी है, इसका कलर चेंज हो गया है। अभी मैं इसे एक साइड कर दूंगी और यहाँ पर कढ़ाई में मैंने जितना भी केले का छिलका का उतर लिया था इसे ले लिया है। अभी इसमें मैं डालूंगी एक कप दूध। ये दूध को पहले मैंने उबाल कर रखा था, तो पहले गैस को हाई पर रखना होगा और इस तरह से उबाल आने के बाद गैस को लो फ्लेम पर रखकर इसे ढक्कन देकर छोड़ दूंगी तीन से चार मिनट तक। तीन चार मिनट के बाद देखिए केले हमारा बहुत ही बढ़िया सा सॉफ्ट हो चुकी है। इस तरह से कैंची की मदद से इसे प्रेशर करके मैं मेल्ट कर लूँगी। यहाँ पर आप पहले केले को ना छोटा छोटा करके कट करके भी ले सकती है। तो ये मेल्ट हो गया। अभी मैं यहाँ पर थोड़ा सा चीनी लूँगी, सिर्फ दो चम्मच चीनी लिया है, ज़्यादा चीनी लेने का अभी ज़रूरत नहीं। और दो चम्मच मैंने देसी कोकोनट का बुरादा लिया है। यदि आपका पास नारियल है ना तो आप नारियल का कद्दूकस करके भी ले सकती है। तो ये सभी मिक्स हो गया। अभी मैं जो भुना हुआ आटा का रखा था ना इसमें डाल दूंगी और लो फ्लेम पर इसे मिक्स करूंगी। आज का रेसिपी सबसे स्पेशल, ये बहुत ही बढ़िया बनेगा, सबका पसंद होगा भाई। तो दोस्तों यदि आपको मेरा आज का रेसिपी अच्छा लगा ना, नीचे एक लाइक का बटन है इसे ज़रूर दबा देना ताकि मुझे पता चल जाएगा आपको मेरा रेसिपी अच्छा लगा कि नहीं। नहीं तो आप डिसलाइक भी कर सकती है, लेकिन कर दीजिए ना ज़रूर। तो धीरे धीरे देखिए ये एक डो की फॉर्म में आ गया है। यदि आपको यहाँ पर ये थोड़ा सा हार्ड लगा तो यहाँ पर आप फिर से दूध भी यूज कर सकती है। तो डो हमारा परफेक्ट बन गया है। अभी ये कढ़ाई छड़ रहा है तो इसे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी। ये जब तक ठंडा हो रहा है ना, हम और एक प्रिपरेशन रेडी कर लेंगे।
तो मैं फिर से और एक कढ़ाई लिया है। एक कढ़ाई में अभी मैंने लूँगी एक कटोरी चीनी और ये कटोरी में लूँगी दो कटोरी पानी। थोड़ा सा कलर आने के लिए केसर का धागा भी लिया है। ये अभी आ गया है उबाल। यहाँ पर एक तार दो तार करना ज़रूरत नहीं, ये मैं चाशनी तैयार कर रहा हूँ, सिर्फ थोड़ा सा चिपचिपका लगना चाहिए। तो गैस को कर दूंगी अब, इसे एक साइड कर दूंगी। तो डो को ना मैं एक थाली को ट्रांसफ़र कर लिया था। डो हमारा बिल्कुल ठंडा हो चुकी है। अभी ये डो को पहले मैंने हाथ में थोड़ा सा मसल लूँगी। थोड़ा सा मसल लूँगी तो ये बहुत ही बढ़िया सा सॉफ्ट हो जाएगा और हमारा रेसिपी ना बहुत ही बढ़िया होगा। तो डो सॉफ्ट हो गया है। छोटा सा एक लोई लूँगी इस तरह से और हाथ में इसे प्रेशर करके एक बड़ा साइज का तैयार कर लूँगी। इस तरह से गोल मल घुमाकर बड़ा साइज का तैयार कर लिया है। और एक सीक्रेट तरीका देखिए, ये मैं लिया है छन्नी, जो छन्नी से हमने बड़ा को छानती है। ये बड़ा को ना ये छन्नी के बीच में रखकर इस तरह से थोड़ा सा प्रेशर कर लूँगी। तो देखिए बहुत ही बढ़िया सा डिजाइन हमारा तैयार हो गया है। फिर से देखिए एक इस तरह से इसका सेंटर में मैं ये छन्नी का थोड़ा सा प्रेशर कर लूँगी। तो वाह, कितना बढ़िया डिजाइन मिल गया ना। इसी तरह सा मैं सारे बड़ा का डिजाइन देकर तैयार कर लूँगी। तो फाइनली देखिए यहाँ पर मैंने पांच बड़ा तैयार कर लिया है। ये बड़ा का जो ऊपर वाला जो डिजाइन है ना, ये बहुत ही बढ़िया सा क्रिस्पी बनेगा और अंदर तक सॉफ्ट होगा। आप इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो गैस पर एक पैन में मैंने रिफाइंड ऑयल को हीट होने के लिए छोड़ दिया था। तेल हमारा बहुत ही बढ़िया से हीट हो चुकी है। एक एक ये बड़ा को ना ये हीट ऑयल में छान लूँगी। पहले ये पांच का छान लूँगी, फिर से और जितना भी मेरा पास डो बचा है इस तरह से तैयार करके छान लूँगी। तो एक तरफ ये सुनहरा हो गया है, दूसरे तरफ को पलट लूँगी। बहुत बार ऐसा होती है ना दोस्तों कि मार्केट से जब हमारा केला आती है, केला बच जाती है और सड़ जाती है, हम इसे फेंक देती है। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं, जब भी आपका केला बच जाती है ना, आप एक बार इस तरह से ज़रूर तैयार करके देखिए, ये बहुत ही टेस्टी लगेगा, सबका पसंद होगा और हेल्दी तो ज़रूर होगा ना, क्योंकि हम इसे घर पर तैयार किया है और गेहूं का आटा से किया है। तो ये जो डिज़ाइन देखिए, ये डिज़ाइन फ्राई होने के बाद ना बहुत ही प्यारा सा नज़र आ रहा है ना, ये बहुत ही बढ़िया सा कलर हो चुकी है। तो इसी प्रोसेस से गोल्डन ब्राउन करके मेरा पास जितना भी बड़ा है छान लूँगी और छानने के बाद बहुत जल्दी लेकर मैं इसे चाशनी में छोड़ दूँगी, ताकि चाशनी में 10 से 15 मिनट तक हम इसे छोड़ देने से ये सॉफ्ट हो जाएगा। वाह, दिखने में बहुत ही प्यारा नजर आ रहा है ना। देखिए इसका डिजाइन, ये डिजाइन देला वाला छन्नी ना सबका घर पर है। जब भी आप मालपुआ बड़ा तैयार करती है ना, इस तरह सा डिजाइन देकर आप तैयार करेंगे तो बहुत ही दिखने में प्यारा लगेगा और खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। ऊपर की तरफ देखिए ये बहुत ही कुरकुरा है।
अंदर तो देखिए बहुत ही सॉफ्ट है। तो यदि आपको मेरा आज का रेसिपी इंटरेस्टिंग लगा है, आप मुझे ज़रूर लाइक करके सपोर्ट कीजिए। मिलते हैं फिर एक नया आइडिया के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।